और Uttar Pradesh government declares me dead but मैं जिंदा हूँ। बीस वर्षों से अपने आप को जीवित घोषित करने के लिए तमाम जद्दोजहद कर रहे हैं, लेकिन आज तक सरकार के कानों पे जुड़ी है। लापता मिसिंग लाश मुंबई ट्रेन बम ब्लास्ट में संतोष मूरत सिंह मर चुका है और तेरहवीं करके हमारे हिस्से की साढ़े बारह एकड़ ज़मीन अपने नाम करा। काफ़ी लोगों ने बोला कि अरे भैया आज आपकी तेरहवीं है, तो हमें भी बड़ा आश्चर्य हुआ। तो बोले कि अगर यकीन नहीं हो तो आके देखो कि ये कांग्रेस में मरे हैं, अब बीजेपी में जिंदा हो जाएंगे। बताओ आप भला, मतलब मुर्दों पर आज चौबीस में चुनाव भी लड़ेंगे, मुर्दा लड़ेगा Modi Yogi के खिलाफ चुनाव, ये भी आप आ, कवर कर लीजिए।
चुनाव भी लड़ेंगे।
चुनाव लड़ चुके हैं, फिर से लड़ेंगे।
देखिए, अभी हम बनारस में हैं और बनारस की सड़कों पर हम जब जा रहे थे तो एक व्यक्ति हमें मिल गए जिनके गले में एक पोस्टर था और पोस्टर पर लिखा हुआ था कि मैं जिंदा हूँ। पता नहीं ये व्यक्ति कितने दिनों से पट-, बनारस की सड़कों पर घूम रहे हैं गले में ये पोस्टर लगाकर, और इस पोस्टर पर लिखा हुआ है कि मैं जिंदा हूँ। ये पोस्टर लेकर क्यों घूम रहे हैं और क्या नाम है आपका?
जी सर्वप्रथम आपको नमस्ते मैम, प्रणाम। लोकतंत्र के चौथा स्तंभ मीडिया को। आ, मेरा नाम संतोष मूरत सिंह है, ग्राम छितौनी, पोस्ट छितौनी, थाना चौबेपुर, जिला बनारस के निवासी हैं। और Uttar Pradesh government declares me dead but मैं जिंदा हूँ। बीस वर्षों से अपने आप को जीवित घोषित करने के लिए तमाम जद्दोजहद कर रहे हैं, लेकिन आज तक सरकार के कानों पे जू नहीं रहेगा।
बट ये नौबत क्यों आया कि आपको पोस्टर लेके घूमना पड़ रहा है, सरकार को ये प्रूफ देना पड़ रहा है कि मैं जिंदा हूँ?
जी, क्योंकि सरकारी अभिलेखों में हमको डेड दिखा दिया, मरा हुआ दिखा दिया है। दयात प्रदार हमारे चचेरे भाइयों ने, चेतन सिंह, दुर्गा सिंह, अजय सिंह, नारायण सिंह व अन्य जाति के लोग। सन 2000 में हम अपने गांव में थे। 1988 में ऑल प्रॉपर्टी मेरे नाम से वरासत हो गई थी पिताजी का देहांत के बाद, और माताजी विधवा और हमारा नाबालिग तौर पे। और उसके बाद जो है कि सन 2000 में फिल्म स्टार नाना पाटेकर साहब आँच फिल्म की शूटिंग के लिए आए थे, उनसे मेरी मुलाकात हुई।
हाँ।
तो नाना साहब ने कहा कि संतोष आप फौजी के बेटे हो, आप हमारे साथ बम्बई चलोगे? हमने कहा कि हाँ साहब क्यों नहीं चलेंगे। हम चले गए उनके साथ, और उनके साथ चले गए तो तीन साल हम नहीं आए। तीन साल घर पे कोई था ही नहीं मैम, माता पिता पहले ही गुजर गए थे, ताला बंद करके गए थे।
तो घर पे बता के नहीं गए थे आप?
अब दयात प्रधान हैं तो उनसे तो पहले से भी बातचीत उतना नहीं थी, तो किसको बताओगे। और आए दिन मीडिया में सुर्खियों में तो ये रहता ही है, छपता ही था हमारा कि मैं जिंदा हूँ। तब मैं जिंदा हूँ नहीं था, नाना पाटेकर साहब के कुक संतोष मूरत सिंह बनारस के, ऐसे हमेशा आर्टिकल छपते रहता था। कभी हमने कुछ अच्छा डिश बना दिया, कुछ ऐसा खिला दिया, तो आर्टिकल छपते थे, तो ये लोग पढ़ते थे। तो इन्होंने 2003 में वाराणसी सदर तहसील राजस्व विभाग में एक एफिडेविट हलफनामा लगाते हैं, लापता मिसिंग लाश मुंबई ट्रेन बम ब्लास्ट में संतोष मूरत सिंह मर चुका है और तेरहवीं करके हमारे हिस्से की साढ़े बारह एकड़ ज़मीन अपने नाम करा लेते हैं। तब से लेके अब तक हमें साबित कर रहे हैं कि मरा नहीं, मैं जिंदा हूँ, मैं जिंदा हूँ।
आपको आपको कैसे पता चला कि आपको मृत घोषित कर दिया गया है?
गांव के लोगों ने ही वहाँ नाना साहब को ही फ़ोन किया था कि सर संतोष मर गया और उसका आज तेरहवीं है तो साहब बोले अरे वो तो चाय बना रहे हैं और बुलाता हूँ बात कराता हूँ बात किए हम। तो काफ़ी लोगों ने बोला कि अरे भैया आज आपकी तेरहवीं है तो हमें भी बड़ा आश्चर्य हुआ। तो बोले कि अगर यकीन नहीं हो तो आके देख लो। अब चूँकि हम तेरहवीं में तो नहीं पहुँच पाए तेरहवीं के बाद पहुँचे। जब तेरहवीं के बाद पहुँचे तो करण अर्जुन फ़िल्म की तरह हमको जो कोई भी देखे आ, बोले अरे आप ज़िंदा हो आपका तो मरने का हमने खाना खा लिया।
हाँ।
एक लोग बोले दो लोग बोले काफ़ी लोग बोले।
हाँ।
तो हमें भी आश्चर्य हुआ। शो हम आ, किसी ने हमें सजेस्ट किया कि आप पुलिस के पास जाओ। पुलिस के पास गए अपने थाने पे। तो पुलिस का कहना था कि देखो ये उत्तर प्रदेश है यहाँ हज़ार दो हज़ार के लिए गड़बड़ हो जाता है। और वैसे भी आप इतने बड़े फ़िल्म स्टार के यहाँ जॉब कर रहे हो जाके कमाओ खाओ और ये मोह माया छोड़ो। तो फिर वहाँ से भी मायूस हो गए। फिर साहब को फ़ोन किया साहब बोले वकील के पास जाओ। वकील के पास गए तो वकील ने साहब ने कहा कि ऐसा है कि आप वकालतनामा हमारे नाम से कर दो और जाओ कमाओ हर महीने का पंद्रह सौ रुपये हमको भेजते रहिएगा और ये साल भर के अंदर आपका फाइनल हम करवा देंगे।
हाँ। आपसे घूस मांगा जा रहा था?
शो हमने पन नहीं नहीं घूस नहीं उनकी फ़ीस जो है मतलब पंद्रह सौ रुपये महीने का फ़ीस वक, वकील रखोगे तो फ़ीस तो देना पड़ेगा ना।
अच्छा। हाँ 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 हाँ।
तो मैंने बोला ठीक है और हम चले गए पंद्रह सौ पे डन करके। एक साल कौन बोले तीन साल हो गया कुछ हो ही नहीं रहा था पंद्रह पंद्रह सौ रुपये महीना हम दे रहे थे और उसके बाद भी हमें न्याय नहीं मिल रहा था। तो हम लास्ट मोमेंट में आए और उन्होंने कहा कि चालीस हज़ार रुपये लेके आप आओ और हाई कोर्ट में चलते हैं। हम कहे बताओ ती, तीन साल तक पंद्रह पंद्रह सौ रुपया कह के खा गिला। अब जो ना चालीस हज़ार कहाँ से पाई हम बर्तन माज के कुकिंग करके कितना पैसा कमा।
हाँ।
सो हमने कहा कि साहब अब हमारे पास पैसे नहीं है केस छोड़ दो अब हम बिना कोर्ट कचहरी के ही लड़ेंगे। जब हमारी जिंद ट्वेंटी ट्वेंटी ईयर ट्वेंटी ईयर बीस साल बीस साल हो गए।
तो कितने दिनों से घूम रहे हैं ऐसे गले में पोस्टर लगा के?
बता तो रहा हूँ 2003 में इन्होंने मरा हुआ हमें घोषित किया है और 2023 में आप इंटरव्यू ले रही हैं तो डेफिनेटली 2003 है दो।
अच्छा इस दौरान किससे मुलाकात की आपने? योगी जी से मुलाकात हुई है कभी?
अरे बाई नेम बाई फेम मुझे पूरे वर्ल्ड के प्राइम मिनिस्टर पहचानते हैं मैम।
हाँ।
और हमारे संघर्ष को आप गूगल पे भी सर्च करके देख सकती है सर्च मी ऑन गूगल। मैं ज़िंदा हूँ संतोष मूरत सिंह। और
तो आज तक आपके साथ आखिर न्याय क्यों नहीं हुआ?
क्योंकि इनकी शरीर ज़िंदा है आत्माएँ मरी हुई हैं। अभी देखिए जैसे डिबेट पे काफ़ी सोशल वर्कर लोग भी बैठे थे और काफ़ी सरकार के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी बैठे थे। हमारी तरह ऐसे हज़ारों लाखों मुर्दा ज़िंदा हैं और उनके लिए भी लड़ाई लड़ रहे हैं। तो डिबेट पे बैठे थे तो हम काफ़ी अपनी तरह जितने रिकॉर्ड में मरे हुए हैं उनको भी लेके न्यूज़ नेशन चैनल पे बैठे थे। तो डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी से एंकर महोदय ने पूछा कि इतने मुर्दों के बीच में आप बैठे हो, आपको डर नहीं लग रहा है? तो बोले नहीं डर नहीं लग रहा है, इनके साथ हमारी सिंपैथी है। और क्या एंकर महोदय ने पूछा क्या कहना चाहेंगे मुर्दों के इस प्रकरण में? तो बोले कि ऐसा है कि ये कांग्रेस में मरे हैं अब बीजेपी में जिंदा हो जाएँगे। बताओ आप भला, मतलब मुर्दों पर राजनीति। अरे हम किसी भी सरकार में मरे हैं, आप आपकी सरकार है तो आपका दायित्व तो नहीं बनता है।
हाँ।
मतलब कांग्रेस में मरे हैं तो कांग्रेस की सरकार आएगी तभी हम ज़िंदा होंगे।
अच्छा एक बात बताइए, हमने हमने सुना कि आप कई बार जेल भी जा चुके हैं।
105 बार। आज
आप ऐसे घूमते हैं कि मैं ज़िंदा हूँ तो इसी के आरोप में आप जेल भी चले जाते हैं?
घूमते नहीं है मैम, धरना प्रोटेस्ट आंदोलन। घूमेंगे कहाँ? दस से पाँच यहाँ धरना पे रहते हैं जिला मुख्यालय, और पाँच बजे शाम से पाँच बजे सवेरे तक मणिकर्णिका घाट जहाँ मुर्दे जलते हैं वहाँ पे रहते हैं, और यहीं से पुलिस हमको गिरफ्तार कर लेती है।
हाँ हाँ।
दस साल दिल्ली के जंतर मंतर धरना, वहाँ पे धरना दिए, वहाँ से गिरफ्तारी हुई, तिहाड़ जेल भी गए, और लखनऊ में धरना दिए। तो जहाँ भी धरना प्रोटेस्ट करते हैं तो एल वालों के पास मेरी खबर पूरी रहती है, एल वाले खबर करते हैं और पुलिस आती है, पकड़ के ले जाती है। और
अच्छा एक मिनट, आपने ऑफ़ कैमरा बताया कि आप जल्दी जल्दी मेरा कर लीजिए, नहीं तो दो घंटे में पुलिस उठा के ले जाएगी। तो आपको कैसे पता कि दो घंटे में पुलिस आपको उठा के ले जाएगी?
जी जी। अरे क्योंकि अल्टीमेट आज आ जाता है ना, पहले से फ़ोन आ जाता है, आप कहाँ हो, आपका क्या लोकेशन है।
हाँ
क्योंकि मेरा सर्विस लाइन में नंबर भी लगा दिए हैं सब लोग, और मैं अगर नहीं भी बोलूँ कि नहीं मैं यहाँ नहीं हूँ वहाँ, तो तो भी वहाँ पहुँच जाएंगे।
हाँ।
कैसे पहुँच जाते हैं?
अच्छा अब क्या करेंगे आप? 2023 चल रहा है, 24 भी आने वाला है, अब तो चुनाव भी चलने लगा और आपको कांग्रेस में ज़िंदा करने की बात की जा रही है, तो अब क्या करेंगे आप?
हम्म।
फिर से जेल जाएँगे?
हम हम किसी सरकार का सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, और हम ये नहीं कह रहे हैं कांग्रेस आए तो हमें जिंदा करे। जिसकी भी सरकार हो, बीजेपी की हो, सपा की हो, किसी की भी सरकार हो, प्रेजेंट टाइम में जिसकी सरकार है उसका दायित्व बनता है, उसको जिंदा करे।
हाँ।
अब बाई नेम बाई फेम तो मुझे सीएम पीएम डीएम सब जान रहे हैं, सब लोग। अभी आप लोग बाइट लोगे उनसे पूछोगे मैं जिंदा हूँ तो खुद बता देंगे। और रही बात क्या करेंगे, तो बोले मरता क्या ना करता, बोले अगर प्रार्थी बन के अगर आप लोग नहीं सुन रहे हो तो प्रत्याशी बन के आपके सामने पेश होंगे। दो हज़ार चौबीस में चुनाव भी लड़ेंगे, मुर्दा लड़ेगा Modi Yogi के खिलाफ चुनाव, ये भी आप आ, कवर कर लीजिए।
चुनाव भी लड़ेंगे?
चुनाव लड़ चुके हैं, फिर से लड़ेंगे। अगर नहीं सुनते हैं लोग तो अपनी बात पक्ष रखने के लिए भाई हमें तो साबित करना ही पड़ेगा। जब हम 105 बार जेल जा सकते हैं और भूख हड़ताल कर सकते हैं, धरना कर सकते हैं, और इनके कानों पे जू नहीं रेंगता है, तो उस दरमियान हमको तो कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा ना मैम।
तो कैसे चुनाव लड़ेंगे? तब तक तो आपको जेल भेज दिया जाएगा।
तो जेल से यही तो प्रावधान अच्छा है, बाकी सब प्रावधान मुझे गड़बड़ लगता है कि जेल से भी आप चुनाव लड़ सकते हैं।
हाँ, कोई साथ देगा लगता है?
ये अरे पू, अरे पूरी जनता आ, है मेरे साथ, लोकतंत्र के चौथा स्तंभ मीडिया है। अब तो मैं किसी भी जेल में जाता हूँ तो जितने कैदी लोग रहते हैं वेलकम डेड मैन अलाइव करके मेरा स्वागत भी करते हैं। अब तो कैदी लोग भी मुझे पहचानने लगे हैं। हिंदुस्तान का ऐसा कोई जेल ही नहीं बचा है जहाँ नहीं मुझे भेजा गया है।
तो देखिए ये उत्तर प्रदेश बनारस की कहानी है, जहां ये व्यक्ति 20 सालों से अपने गले में ये पोस्टर लटका के घूम रहे हैं कि मैं जिंदा हूं। सरकार से कई दफ़ा मुलाकात भी कर चुके हैं, लेकिन इनकी बातें कहीं सुनी नहीं जा रही है। अब मैंने इनसे पूछा कि आप आगे क्या करने वाले हैं, क्योंकि इन्होंने बताया कि दो घंटे में हो सकता है कि पुलिस मुझे उठा के ले जाए। तो ये कह रहे हैं कि अब मुर्दा Yogi और Modi के खिलाफ चुनाव लड़ेगा और खुद को प्रूफ करेगा कि भाई मैं जिंदा हूँ। तो इनके लिए आपका क्या प्रतिक्रिया है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। धन्यवाद। ऐसी तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिएगा हमारे साथ।